नमस्कार, fino payment bank में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं चंद्रकांत तहे दिल से स्वागत करता हूं। देखिए, बहुत लोगों का कहना है कि fino bank मेरा साढ़े तीन सौ रुपये काट लिया, fino bank मेरा ढाई सौ रुपये काट लिया, fino bank मेरा चार सौ या फिर साढ़े चार सौ काट लिया। क्यों fino bank पैसे काट रहा है, इसी के बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को बस आप दो मिनट हमको समय दीजिए, हम आपको एक्सप्लेन कर देते हैं। देखिए, सबसे पहली बात है कि अगर आप कहीं पे भी खाता खुलवाने के लिए जा रहे हैं, ठीक है, ये कस्टमर के लिए है, ये सीएसपी वालों के लिए नहीं है। सीएसपी वाले भी जान लीजिए, अगर आपको पता नहीं होगा तो आपके लिए भी ये एक इंफॉर्मेट इंफॉर्मेशन जो है आपके लिए मतलब सही हो, साबित होगा। देखिए, कहीं पे भी आप खाता खुलवाने के लिए जा रहे हैं तो अगला आपसे चार्ज करता है, जैसे जन सेविंग अकाउंट से शुरू करते हैं हम लोग। जन सेविंग अकाउंट का सालाना चार्ज होता है दो सौ उनचास रुपये, यानी कि टू फोर्टी नाइन रुपीज़। तो ये आपको खाता खोलते समय भी देना है और जब भी आपका खाते का एक साल कंप्लीट हो जाएगा वो fino bank फिर आपके खाते में से काटेगा। इस बात को आप ध्यान रखिएगा। ऐसे ही आपका जो भी कैटेगरी का खाता है, जैसे ये तो जन सेविंग अकाउंट का ढाई सौ रुपये काटता है, दो सौ उनचास रुपये। अगर आपके पास शुभ सेविंग अकाउंट है तो उसके लिए जो पुराना वाला खाता है तो चार सौ काटता है, तीन सौ निन्यानवे, या फिर नया वाला आजकल जो खाता खुल रहा है उसमें चार सौ उनचास रुपये जो है सालाना चार्ज कटता है। मैं बताता हूं कि क्यों कटता है, fino bank क्यों काटता है ये चार्ज। तो देखिए, उसमें एटीएम का चार्ज रहता है, एसएमएस अलर्ट चार्ज रहता है, उसमें एक इंश्योरेंस मिलता है और उसमें ये आपका जो सर्विस चार्ज जो है सब कुछ जोड़ के साल में केवल एक बार ही fino payment bank जो है पैसे काटता है। अब देखिए, मैं आप लोगों को एक बात बता दूं, fino payment bank साल में एक बार काट रहा है तो आपको लग रहा है कि इतना ज़्यादा पैसे कट रहा है, लेकिन वहीं दूसरे अदर बैंक धीरे धीरे करके कभी एसएमएस चार्ज काट लिए, कभी एटीएम का चार्ज काट लिए, कभी सर्विस चार्ज काट लिए, कभी इंश्योरेंस का चार्ज काट लिए। कोई कोई बैंक तो केवल इंश्योरेंस का चार्ज ही चार सौ रुपये काटते हैं। तो देखिए, एक तरफ से देखा जाए तो fino bank आपका सही है। अभी अभी कमेंट में भी मेरे पास आया था कि सर मैंने कल ही खाता खुलवाया, आज मेरा साढ़े तीन सौ रुपया कट गया। साढ़े तीन सौ रुपया किसका कटता है? जो माइनर खाताधारी हैं, जो अठारह साल से कम उम्र के स्टूडेंट्स हैं, उनका साढ़े तीन सौ रुपया जो है एटीएम भी उनको मिलता है, तो उसी का चार्ज जो है ATM charge, insurance charge, service charge वगैरह, एसएमएस अलर्ट चार्ज वगैरह जोड़ के ये सब कटता है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये जानकारी क्लियर हो गया होगा। क्लियर हो गया होगा तो एक लाइक जरूर कीजिएगा इस वीडियो को और इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटा वाला बटन जरूर दबा दीजिएगा। वैसे हम बोलते नहीं है जल्दी सब्सक्राइब करने का, लेकिन कर लीजिएगा आप ही के लिए। जो भी इंफॉर्मेशन है आप ही के लिए, पूरे पब्लिक के लिए हम लोग लाते हैं अपने सब्सक्राइबर फैमिली के लिए। तो उम्मीद करता हूँ अच्छा लगा होगा। फिर मिलते हैं हम लोग अगले किसी नेक्स्ट टॉपिक पे, तब तक के लिए नमस्कार।